Welcome to Steno Dictation. Dictation पाँच सेकंड बाद शुरू होगा। Ready start. हम सब भूल भुलैया में फंसे हुए हैं। यदि देखा जाए तो संसार का विस्तार यानी सुविधावादी और भौतिकवादी जीवन शैली एक प्रकार की भूल भुलैया ही है। धन, सत्ता, यश और भोग, इन सब का जाल बिछा है और यह जाल इतना मजबूत है कि एक बार आदमी उसमें फंसा कि फिर निकल नहीं पाता। जिस प्रकार दलदल में फंसा मनुष्य उसमें से निकलने के लिए जितना प्रयत्न करता है, उतना ही और फंसता जाता है। यही स्थिति वर्तमान में हम लोगों की है, जहाँ जीने की और सोच की मौलिक दिशाएँ उद्घाटित नहीं होती, वहाँ इंसान में जड़ता और नैराश्य छा जाता है। उनका आत्मविश्वास एवं मनोबल कमज़ोर पड़ जाता है। रॉबर्ट ब्राउनिंग के अनुसार जो स्थिति आपके दिमाग की है, वही आपकी खोज की है। आप जिस चीज़ की इच्छा करेंगे वह पा लेंगे। ऐसे में ज़रूरी है कि मनुष्य के भीतर जो अमृत घट विद्यमान है, उस पर पड़े आवरण को हटाया जाए है, क्योंकि वही तो वास्तविक आनंद का स्रोत है। इस आनंद के स्रोत से रूबरू होने के लिए ज़रूरी है व्यवहार और संबंधों का परिष्कार। ऐसा होने से व्यक्ति बुराई में भी अच्छाई और दुख में भी सुख खोज सकता है। हर आदमी अपनी सोच को सही मानता है। कहीं कोई अपने आग्रह को ढीला नहीं छोड़ता, औरों की बात को आदर नहीं देता। यही वजह है कि औरों के सुझाव, सीख, आज्ञा, प्रेरणा, उपदेश सभी अच्छे होते हुए भी हमारे लिए उनका कोई मूल्य नहीं, जबकि ये मूल्यवान होते हैं। इनसे हमें नए विचार मिल सकते हैं। अपने जीवन में खुशियों और संपूर्णता के अवतरण के लिए जीवन के प्रति एक नए नज़रिए को अपनाना होगा और वह है दूसरों को बदलने के बजाय स्वयं को बदलें। जैसा कि एक विचारक ने कहा है, मेरे मित्रों, आओ एक नई दुनिया बसाने के लिए कभी देर नहीं होती। इसलिए चलिए कुछ बड़ा सोचें और एक ऐसी दुनिया बसाएँ जिसके बारे में हमसे पहले किसी ने सपना भी न देखा हो। चेंज। भारत में डिजिटल मोर्चे पर विदेशी कंपनियों का माया जाल टूटता लग रहा है। विराम। ट्विटर की जगह कू और व्हाट्सएप की जगह संदेश के उदय के बाद जल्द ही स्वदेशी नेविगेशन ऐप आने वाला है। विराम। चूँकि यह ऐप भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन तैयार कर रहा है, इसलिए इसकी व्यापकता और विश्वसनीयता पर संदेह की ज़्यादा गुंजाइश नहीं है। विराम। इसरो ने इस ऐप के लिए लोकेशन और नेविगेशन टेक्नोलॉजी की सेवाएँ देने वाली कंपनी मैप माई इंडिया से हाथ मिलाया है। विराम। इस कंपनी के पास देश के करीब तीन करोड़ इलाकों की जानकारी का विपुल भंडार है। विराम। यह सात दशमलव पाँच लाख गाँवों, साढ़े सात हजार शहरों और तिरसठ लाख किलोमीटर सड़क नेटवर्क को कवर करती है। विराम। यानी देश के विभिन्न इलाकों के नक्शों और रास्तों की जानकारी के लिए अब भारतीयों को गूगल मैप या गूगल अर्थ पर निर्भर नहीं रहना पड़ेगा। विराम।
ऐप के लिए इसरो सैटेलाइट इमेज और ऑब्जर्वेशन डेटा मुहैया कराएगा, जबकि मैप माई इंडिया डिजिटल सेवाएँ देगा विराम। इसरो स्थानीय भूगोल के डेटा वाला केंद्रीय पोर्टल भुवन पहले ही विकसित कर चुका है विराम। ऐप में इसकी भी मदद ली जाएगी विराम। भुवन को गूगल अर्थ का भारतीय अवतार माना जाता है विराम। इसकी मदद से इंटरनेट पर भारत के किसी भी हिस्से की थ्री डी तस्वीर देखी जा सकती है। पैरा चेंज। स्वदेशी नेविगेशन ऐप प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के आत्मनिर्भर भारत अभियान में मील का पत्थर साबित होगा विराम। गूगल के नक्शों को लेकर समय समय पर विवाद उठते रहे हैं विराम। स्वदेशी ऐप आने के बाद उनसे भी छुटकारा मिलेगा विराम। स्वदेशी ऐप गूगल मैप से कई मायनों में खास होगा विराम। इसमें देश की एकता अखंडता का ध्यान रखते हुए भारत सरकार के दिशा निर्देशों के आधार पर सीमावर्ती इलाकों को दर्शाया जाएगा विराम। ऐप मुफ्त होगा विराम। इसे विज्ञापन से मुक्त रखा जाएगा विराम। अंतरिक्ष में बेशुमार कामयाब अभियानों के बाद इसरो इस ऐप के जरिए डिजिटल क्षेत्र में देश का गौरव बढ़ाने की तैयारी में है विराम। इसी के साथ वह अंतरिक्ष में नई छलांग की भी तैयारियाँ कर रहा है विराम। इसी महीने के आखिर में वह पीएसएलवी मिशन के तहत दो निजी कंपनियों के उपग्रह लॉन्च करने वाला है विराम। हाल ही उसने बेंगलुरु के you are Rao satellite केंद्र में भारतीय स्टार्टअप्स के दोनों उपग्रहों का परीक्षण किया विराम। यह पहला मौका है जब इसरो ने अपना सैटेलाइट केंद्र निजी कंपनियों के लिए खोला है विराम।
एक दौर था जब अपने अंतरिक्ष अभियान के लिए इसरो ने अमेरिका से तकनीकी मदद मांगी थी और अमेरिका ने अंगूठा दिखा दिया था। उस इनकार ने इसरो को स्वदेशी रूप से बुलंद होने की प्रेरणा दी। विराम। जय जवान जय किसान के साथ आज अगर देश जय विज्ञान का नारा लगाते हुए गर्व महसूस करता है तो इसके पीछे इसरो के वैज्ञानिकों की तपस्या का बड़ा हाथ है। विराम। इन वैज्ञानिकों को सरकार की तरफ से हर संभव सहायता, सुविधाएं और जनता की तरफ से भरपूर समर्थन मिलना चाहिए। विराम।